हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, Himachal Pradesh से एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है। दोस्तों, एक लैंडस्लाइड हुआ है जिसकी वजह से चेनाब रिवर का पानी ब्लॉक हो गया है। दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट है। दोस्तों, इसमें लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है, एनडी एनडीआरएफ की टीम पहुंची है, बट एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि जो नियर बाय डैम है वो बर्स्ट हो सकता है और ये अगर हुआ तो कई जान माल को नुकसान होगा और भारी नुकसान होगा। दोस्तों, इसमें जो पूरी खबर सामने आ रही है वो ये है कि एक मैसिव लैंडस्लाइड हुआ है जुंडा विलेज में, जो Himachal Pradesh के लाहौल और स्पीति डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। दोस्तों, चेनाब रिवर का पानी ब्लॉक हो गया है। दी जो पानी है वो चार घरों में घुस चुका है। फैमिलीज़ को वहाँ से शिफ्ट किया जा रहा है सेफर प्लेस पे। दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट है। दोस्तों, इसमें जो काउ शेड है या कैटल है, इन सबको भी तुरंत के तुरंत सेफर प्लेस पे ले जाया जा रहा है। बहुत बड़ी खबर है। इसमें और जो खबर आ रही है दोस्तों कि जो पानी है, it is not it is not flowing out of the dam. इसमें यह बताया जा रहा है जो पानी है दोस्तों वो डैम से फ्लो नहीं कर रहा, बट डैम के किनारे के कोने से दोस्तों फ्लो कर रहा है और ये इंडिकेशन है कि डैम भी बस्ट कर सकता है अगर इसी तरह का मंजर रहा। बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। इसमें दोस्तों एक प्रिकॉशनरी मेजर लिया जा रहा है कि सारे विलेजर्स को नियर बाई प्लेसेस पे ले जाया जा रहा है, वहाँ पे अलर्ट घोषित कर दिया गया है, सभी वहाँ पे एनडी एनडीआरएफ की टीम पहुँची है। आ, दोस्तों, इसमें जो आगे खबर आ रही है, लाहौल स्पीति एसपी मानव वर्मा ने बताया है कि आ, सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स को लिया गया है। ये देखा जा रहा है कि रिवर जो है उसका ब्लॉक को हम लोग अनब्लॉक करें और डैम को हम लोग सुरक्षित करें, ये हमारी अभी की अभी प्रायोरिटी है। बहुत बड़ी अपडेट दोस्तों सामने आ रही है। दोस्तों, ये इसमें जो एक और अपडेट सामने आ रही है वो है कि चे, कि चेनाब रिवर जो ब्लॉक हुआ था पहले, वो कई हद तक कई हद तक जान माल को भारी नुकसान पहुंचाने की की क्षमता रखता है। बहुत बड़ी अपडेट है। अभी तक दोस्तों किसी की जान माल को हानि नहीं हुई है, ना कोई डेथ आया, ना कोई इंजरी आई है। ये बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। इसमें जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको देता रहूँगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके फटाफट कमेंट करें।